Hello students, welcome to Replica World. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मेंडेलियन Genetics. इससे पहले हम लोग एक और लेक्चर पढ़ चुके हैं Genetics के बारे में, जिसमें हमने मोनोहाइब्रिड क्रॉस के बारे में समझ लिया था। तो चलिए आज हम कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक समझते हैं मेंडेलियन Genetics में। जैसे कि आज हम लोग समझने वाले हैं test cross, back cross, और हम लोग समझेंगे मेंडल के द्वारा दिए गए लॉज, यानी कि मेंडल के कंक्लूजन्स जिनको फिर लॉज में कन्वर्ट कर दिया गया था। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों हम लोग देखते हैं सबसे पहले कि test cross और back cross क्या होता है, पर उससे पहले हम लोग एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस में हमने क्या पढ़ा था। तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस में बच्चों क्या होता है, जो हमारा मोनोहाइब्रिड क्रॉस था बच्चों, उसका मतलब क्या है? मोनोहाइब्रिड क्रॉस में मेंडल ने क्या किया था कि एक एक कैरेक्टर लिए थे, यानी कि एक कैरेक्टर लिया था सिर्फ, या तो उसने हाइट ली थी या फिर फ्लावर कलर लिया था या पॉट पोजीशन लिया था या कुछ भी लिया था, पर कैरेक्टर सिर्फ एक ही लिया था। तो मोस्ट कॉमनली जब हम समझते हैं मोनोहाइब्रिड क्रॉस को, तो ज्यादातर हम लोग क्या करते हैं, जो हाइट है उस फैक्टर को हम चुनते हैं। तो हाइट वाला फैक्टर हम चुनते हैं जिसमें कि मेंडल ने दो प्लांट्स लिए, एक प्लांट वो था जो कि टॉल था, एक प्लांट वो था जो कि टॉल था और दूसरा जो प्लांट था वो ड्वार्फ था। जो हमारा टॉल प्लांट था वो प्योरली टॉल था, यानी होमोजाइगस टॉल था। तो उसके अंदर जो दोनों अलील्स थे, ठीक है, जो उसके अंदर दोनों अलील्स थे या यूनिट फैक्टर जिनको मेंडल ने बोला था, जो वो दोनों अलील्स थे वो दोनों सेम थे और वो दोनों डोमिनेंट के लिए थे। उसी तरीके से जो ड्वार्फ था उसके पास भी क्या था, प्योर कंडीशन थी, यानी कि उन उसके पास भी जो ड्वार्फ प्लांट था उसके पास भी दोनों जो अलील थे वो ड्वार्फ के लिए थे, यानी कि स्मॉल टी स्मॉल टी थे। तो इस तरीके से जो हमारा टॉल प्लांट होता है उसके लिए जो हमारा, यानी जो होमोजाइगस टॉल होता है उसके लिए हमारे पास अलील होते हैं टी और टी, और ड्वार्फ के लिए स्मॉल टी स्मॉल टी। तो जब इनको क्रॉस कराया गया, जब इनको क्रॉस कराया गया, गया तो जो हमें प्रोजेनी मिली वो हमें टॉल मिली, जो हमें प्रोजेनी मिली वो टॉल मिली। और ये जो हमारी प्रोजेनी थी ये एफ वन प्रोजेनी थी, यानी फर्स्ट फीलियल जनरेशन थी ये। तो एफ वन जनरेशन ये थी जिससे हमें एफ वन प्रोजेनी मिली। ये सब क्या थे, टॉल थे। पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि ये है, अ, क्या थे, हेट्रोजाइगस टॉल थे। क्या थे, हेट्रोजाइगस टॉल। पर जब मेंडल ने एक्सपेरिमेंट कराया था तो मेंडल को नहीं पता थी ये चीज कि हेट्रोजाइगस टॉल है। उन्होंने क्रॉस कराया, उनको क्रॉस कराने पे टॉल प्लांट मिले, तो उनको तो शुरू में यही लगा कि टॉल जो है डोमिनेंट है और पूरी तरीके से टॉल के कैरेक्टर इसमें आ गई, ये टॉल हो गया है ना। शुरू में तो उनको यही चीज लगी होगी, पर जब उन्होंने फर्दर क्रॉसेस कराए तो उन्हें पता चला कि ये जो टॉल कैरेक्टर है ये होमोजाइगस नहीं है। टॉल भले ही है मॉर्फोलॉजी, यानी देखने में वो प्लांट टॉल भले ही है, पर उसमें एक शॉर्ट वाली अलील भी है, यानी एक ड्वार्फ वाली अलील भी है। तो इस तरीके से उनको पता चला कि ये हेटेरोजाइगस टॉल है। क्योंकि अब हमें सारी चीजें पता है मेंडल ने जो जो की थी, इसलिए हम अभी ही बता पा रहे हैं कि हेटेरोजाइगस टॉल आता है, यानी हेटेरोजाइगस होता है ये जो होता है। और हेटेरोजाइगस होता है उसको हम हाइब्रिड भी बोल देते हैं, क्योंकि इसमें दोनों अलील्स हैं तो ये हाइब्रिड हुआ, ठीक है, इसको हाइब्रिड भी हम लोग बोल देते हैं। उसके बाद बच्चों जब एफ वन जनरेशन को हम सेल्फ क्रॉस कराएँगे इनका, जब इनका हम लोग सेल्फ क्रॉस कराते हैं बच्चों, तो फिर हमें जो सेकंड फीलियल जनरेशन मिलती है, यानी कि जो एफ टू जनरेशन मिलती है, उसकी जो प्रोजेनीज होते हैं वो हमें टॉल भी मिलते हैं और ड्वार्फ भी मिलते हैं थ्री रेशो वन में। यानी कि अगर टोटल चार प्लांट्स हैं, यानी टोटल चार प्रोजेनी है, तो तीन हमारी टॉल होंगी और एक हमारी ड्वार्फ होगी। तो इस तरीके से हमें मिलते हैं एफ टू जनरेशन में। जब हम एफ वन जनरेशन को सेल्फ क्रॉस कराते हैं तो एफ टू जनरेशन में हमें थ्री रेशो वन के रेशो में टॉल और ड्वार्फ प्लांट्स मिलते हैं। और एक्चुअली में ये भी, ये तो क्या है हमारा फिनोटाइप है कि तीन टॉल और एक ड्वार्फ। अगर हम जाएँ जीनोटाइप पर, तो जीनोटिपिकली क्या होता है, ऐसे नहीं होता। जीनोटिपिकली एक प्योर टॉल होता है, दो हाइब्रिड टॉल होते हैं और एक हमारा प्योर ड्वार्फ होता है। तो ये तो फिनोटिपिक रेशो है थ्री थ्री रेशो वन। जो जीनोटिपिक रेशो होता है, यानी कि जो एक्चुअल में इसका जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट है, तो जीन, जीनोटिपिक रेशो जो है, जीनोटिपिक रेशो बच्चों जो हमारा आता है वो आता है हमारा three ratio one, sorry two ratio one ratio two ratio one, जिसमें कि एक हमारा प्योर टॉल होगा बच्चों, दो हमारे हाइब्रिड टॉल होंगे, दो हमारे हाइब्रिड टॉल होंगे बच्चों, और एक हमारा प्योर ड्वार्फ होगा। तो इस तरीके से बच्चों one is to two is to one का रेशो आता है, जिसमें एक प्योर टॉल, दो हाइब्रिड टॉल और एक प्योर ड्वार्फ। तो इस तरीके से हमारा ये रेशो आ जाता है। ये हमारा फिनोटिपिक रेशो होता है मोनोहाइब्रिड क्रॉस का। तो ये तो हमारा मोनोहाइब्रिड क्रॉस था बच्चों। उसके बाद अब हम सम-, समझते हैं कि back cross क्या होता है, test cross क्या होता है। back cross और test cross जानने के लिए आप ध्यान रखना कि हमें एफ वन जनरेशन में मोनोहाइब्रिड क्रॉस में क्या मिला था, एफ टू में क्या मिला था। तो उससे आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है back cross की या test cross की वो और ज्यादा बेटर हो जाएगी, ठीक है। तो अब हम लोग बात करते हैं कि test cross क्या है या back cross क्या है, दोनों चीजों को समझते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बच्चों की back cross क्या चीज होती है, back cross हमारी क्या चीज होती है, ठीक है। हम लोग समझते हैं back cross के बारे में। तो बच्चों बेसिकली क्या होता है, back cross एक ऐसा क्रॉस होता है जिसमें कि कुछ बैक में जाके होता है, है ना। बैक का मतलब होता है पीछे जाना पड़ता है। पीछे क्या जाना पड़ता है, जो हमारा एफ वन प्रोजेनी है, यानी जो हमारा हाइब्रिड प्रोजेनी है एफ वन वाला, यानी फर्स्ट फीलियल जनरेशन वाला, उसका क्रॉस हम कराएँगे बच्चों उसके पेरेंट के साथ में, किसी भी एक पेरेंट के साथ में उसका क्रॉस कराएँगे, उसको हम लोग back cross बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है, in this F1 hybrid is crossed with one of its parent, crossed with one of its parent, ठीक है। जब F1 हाइब्रिड को, यानी F1 का जो प्रोजेनी है उसको हम क्रॉस कराते हैं उसके किसी एक पेरेंट से, तो उसको हम लोग back cross बोलते हैं। अब ये तो बात हुई कि back cross इसको बोलते हैं, पर back cross किया क्यों जाता है, करवाया क्यों जाता है back cross? Back cross इसलिए करवाया जाता है कि पेरेंट्स के अंदर कोई अच्छा कैरेक्टर है, अगर कोई गुड कैरेक्टर है, उसको पॉपुलेशन में दोबारा इंट्रोड्यूस कराने के लिए, दोबारा से पॉपुलेशन में लेके आने के लिए back cross कराया जाता है। क्योंकि अगर back cross हम कराएँगे तो जब हाइब्रिड के साथ क्रॉस कराएँगे पेरेंट का, तो पेरेंट के जो अच्छे कैरेक्टर हैं पॉपुलेशन में दोबारा से इंट्रोड्यूस हो जाएँगे। For the introduction of good character in the population, क्योंकि जो हमारा पेरेंट है, चाहे वो हमारा डोमिनेंट वाला पेरेंट हो, चाहे वो रिसेसिव वाला पेरेंट हो, चाहे वो टॉल वाला पेरेंट हो, चाहे वो ड्वार्फ वाला पेरेंट हो, वो अपने कैरेक्टर्स के लिए बिल्कुल प्योर है। यानी कि जो टॉल वाला है वो प्योरली टॉल कैरेक्टर रखता है और जो ड्वार्फ है वो प्योरली ड्वार्फ कैरेक्टर रखता है, उनकी दोनों अलील सेम है, है ना, इस तरीके से। तो इसलिए जो भी गुड कैरेक्टर्स पेरेंट के अंदर है, अगर वो हम आगे पॉपुलेशन में इंट्रोड्यूस कराना चाहते हैं तो हम लोग back cross कराते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारा बच्चों आता है test cross. अब test cross क्या होता है? Test cross बेसिकली एक टाइप है back cross का, तो it is a type of back cross, it is a type of back cross. ये back cross का बच्चों एक टाइप होता है। अब कौन सा टाइप होता है back cross का ये, ठीक है, तो बेसिकली हम ये बोल सकते हैं कि test cross एक ऐसा क्रॉस होता है, test cross एक ऐसा क्रॉस होता है जहाँ पर F1 हाइब्रिड को, यानी F1 की जो प्रोजेनी है उसको रिसेसिव पेरेंट की तरह पेरेंट के साथ क्रॉस कराया जाता है। बेसिकली back cross में क्या था, F1 प्रोजेनी को हम लोग दोनों में से किसी भी पेरेंट के साथ क्रॉस कराते थे। Test cross में हम क्या करते हैं, F1 प्रोजेनी को रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस कराते हैं, F1 प्रोजेनी को रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस कराते हैं। तो इन दिस F1 प्रोजेनी यानी कि hybrid is crossed with recessive parent, इसको रिसेसिव पेरेंट के साथ हम लोग क्रॉस कराते हैं बच्चों, इसको हम लोग रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस कराते हैं। तो ये बात हो जाती है हमारी test cross की। अब test cross क्यों कराया जाता है, अब क्यों कराया जाता है इसको समझने के लिए पहले हम लोग ये देखते हैं कि कराया कैसे जाता है। इसको थोड़ा सा समझते हैं test cross को कि किस तरीके से इसको कराया जाता है। जब हम ये समझ लेंगे कि इसको किस तरीके से हम लोग कराते हैं तो ये समझने में हमारे लिए आसानी हो जाएगी कि इसको हम क्यों कराते हैं। तो बच्चों बेसिकली test cross में मैंने क्या बोला, F1 प्रोजेनी को क्रॉस कराना है रिसेसिव पेरेंट से। तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस को आप लोग याद कीजिए, इसलिए मैंने बोला था मोनोहाइब्रिड क्रॉस को दिमाग में रखना।
तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस में जो हमारा एफ वन प्रोजेनी है उसका क्या है हमारा जीनोटाइप, उसका जीनोटाइप है हमारा टी टी, ठीक है, ओके। और जो हमारा रिसेसिव पेरेंट है उसका हमारा क्या है, उसका है हमारा स्मॉल टी स्मॉल टी, यानी वो प्योरली ड्वार्फ है, ये रिसेसिव पेरेंट है। अब इनका क्रॉस हम लोग कराएँगे। तो जब हम क्रॉस कराते हैं बच्चों तो ये तो हमारा प्रोजेनी का जीनोटाइप है, ये हमारा पेरेंट का जीनोटाइप है। जब इनसे गैमेट्स बनते हैं तो ये जो है ये इंडिपेंडेंटली अलग हो जाते हैं। तो एक तरीके के गैमेट में तो कैपिटल टी आएगा, दूसरे में स्मॉल टी आएगा। इस तरीके जब हम इनके गैमेट्स बनाएँगे, मतलब जब इसके गैमेट्स बनेंगे तो एक में स्मॉल टी और दूसरे में भी स्मॉल टी, ये एक जैसा ही होगा। तो अब हम लोग क्रॉस बनाते हैं, थोड़ा इसको बड़ा बनाते हैं स्क्वायर को। जब हम इनका क्रॉस करेंगे, ये गैमेट्स बन गए हमारे एफ वन प्रोजेनी के दो तरीके के गैमेट्स बनेंगे, टी और स्मॉल टी, और रिसेसिव पेरेंट के स्मॉल टी स्मॉल टी ही बनेंगे, दोनों गैमेट्स एक ही टाइप के गैमेट्स बनेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, एक स्क्वायर बना लेते हैं, इसको हम पुनेट स्क्वायर बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, पुनेट स्क्वायर, क्योंकि ये पुनेट ने दिया था इसलिए। तो अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे इसको हम लोग फीमेल मान लेते हैं, यानी जो हमारी पेरेंट है इसको हम पेरेंट मान लेते हैं। मान लो कि ये पेरेंट है, ये फीमेल पेरेंट है, यानी जो हमारा पेरेंट है वो फीमेल की तरह काम कर रहा है, ऐसा मान लेते हैं हम, ठीक है। और ये हमारी प्रोजेनी हो गई जो एफ वन हाइब्रिड है, ये मेल की तरह काम कर रहा है, ऐसा मान लेते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग इसके गैमेट्स लिखते हैं। सबसे पहले इसके पास कौन कौन से गैमेट्स हैं हमारे, कैपिटल टी स्मॉल टी, ठीक है। और पेरेंट के पास कौन कौन से गैमेट है, स्मॉल टी स्मॉल टी। अब हम इनको क्रॉस कराते हैं। क्रॉस कराने का क्या तरीका होता है कि दोनों गैमेट्स को आपस में फ्यूज करा देते हैं, है ना। तो फ्यूज कराने का मतलब ये, ये दोनों अलील्स एक साथ आ जाएँगे, ये दोनों गैमेट्स में जो अलील्स हैं वो एक साथ आ जाएँगे, है ना। तो इन दोनों को फ्यूज कराएँगे मतलब ये दोनों एक साथ लिखने पड़ेंगे। तो capital T small T, small T small T, capital T small T and small T small T. तो यहाँ से आप देख रहे हो कि ये टॉल आया हमारा, है ना, ये हमारा टॉल आया, ये भी हमारा टॉल आया, ये हमारा ड्वार्फ आया और ये हमारा ड्वार्फ आया। बच्चों इसका मतलब हमें ये चीज पता चली कि टॉल और ड्वार्फ का रेशियो वन इज टू वन होगा, है ना, वन इज टू वन। अब आप सोचेंगे कि दो टॉल आए हैं, दो ड्वार्फ आए, तो टू इज टू टू क्यों नहीं है? तो बच्चों टू इज टू टू भी तो जब हम लोग टू इज टू टू का मतलब होता है कि टू बाई टू, जब इसको हम कट कर देंगे तो ये वन बाय वन ही तो हो जाएगा। ये रेशो है, ये कोई एक्चुअल नंबर नहीं है, ये रेशो है। और वैसे भी ऐसा तो है नहीं कि हमने एक टॉल प्लांट पकड़ के एक, एक मतलब हमने एक हाइब्रिड पकड़ के और उसके प्लांट को पकड़ के क्रॉस करा दिया, कितने भी उसमें प्रोजेनी आएँगी, ठीक है। तो हम एक को पकड़ के तो नहीं कराते, ये तो दिखाने का तरीका है। तो रेशो भी ऐसे ही रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है। तो जो टॉल और ड्वार्फ प्लांट आएंगे वो वन इज टू वन में आएंगे, यानी जितने टॉल प्लांट होंगे उतने ही ड्वार्फ प्लांट होंगे। जब हम लोग test cross कराएंगे, यानी कि जब हम हाइब्रिड को क्रॉस कराएंगे उसके रिसेसिव पेरेंट के साथ में, तो हमारे पास फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट जो प्लांट्स आएंगे, यानी जो प्रोजेनी आएंगी फिफ्टी परसेंट टॉल होंगी और फिफ्टी परसेंट हमारी ड्वार्फ होंगी बच्चों, ठीक है। अब चलो एक ट्विस्ट की बात करते हैं इसमें, एक्चुअल जो इसका कंसेप्ट है उसके बारे में बात करते हैं। देखो जैसे ही मैंने आपको बताया कि हम लोग test cross के बारे में बात करें, back cross के बारे में बात करें, तो मैंने एक लाइन का इस्तेमाल किया कि हम लोग हाइब्रिड इस्तेमाल किया मैंने कि एफ वन प्रोजेनी यानी कि हाइब्रिड, ठीक है, उसका हम क्रॉस करा रहे हैं पेरेंट के साथ में या रिसेसिव पेरेंट के साथ में, ठीक है। पर फिर हम हाइब्रिड इस्तेमाल जनरली नहीं कर सकते हैं इस चीज़ के लिए, क्योंकि जब हम क्रॉस कराते हैं उस टाइम हमें पता ही नहीं होता है कि ये हाइब्रिड है। समझते हैं इस चीज़ को, किसी भी चीज़ को हम लोग हाइब्रिड तब बोलते हैं बच्चों जब हमें पता होता है कि उसमें दो चीज़ों की मिक्सिंग है, है ना, या फिर दो अलग-अलग चीज़ें उसमें है, तब हम उसको हाइब्रिड बोलते हैं, ठीक है। तो बच्चों इसमें बेसिकली क्या है कि अभी हमें नहीं पता है क्रॉस कराने से पहले कि वो जो हमारा, अ, ऑफस्प्रिंग आया है एफ वन जनरेशन का वो प्योर है या वो हाइब्रिड है, ठीक है। तो हाइब्रिड शब्द इस्तेमाल करना उस लहजे से ठीक नहीं है क्योंकि हमें अभी नहीं पता है। एक्चुअली में देखो जब ये क्रॉसेस कराए गए थे एक्चुअली, तब test cross back cross कराने का मतलब क्या था? देखो क्या था कि हमारे पास बेसिकली हम लोगों ने test cross क्यों कराने का सोचा, यानी जो भी साइंटिस्ट थे उन्होंने ऐसा क्यों सोचा कि हमें test cross करवाने की ज़रूरत है। तो बेसिकली था क्या कि जब, अ, मोनो हाइब्रिड क्रॉस कराया गया उस टाइम जब जो हमारा एफ वन प्रोजेनी बना वो हमारा टॉल आया है ना, यानी उसमें डोमिनेंट कैरेक्टर था। तो हमें ये नहीं पता था कि वो प्योर डोमिनेंट है यानी वो प्योरली टॉल है या फिर उसमें क्या है एक रिसेसिव एलील भी आया है, यानी वो होमोजाइगस टॉल है या हेट्रोजाइगस टॉल है, ये हमें नहीं पता था। होमोजाइगस का मतलब होता है कि जब दोनों अलील सेम हो, अगर टॉल है तो दोनों allele capital T capital T हो तो वो होमोजाइगस है, अगर एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी है तो वो हेट्रोजाइगस है। तो हमें नहीं पता था जब हमने क्रॉस कराया, क्योंकि एक्चुअल जब प्रैक्टिकल हम क्रॉस करा रहे हैं तो उस पर जीन्स तो उसके लिखे नहीं हुए हैं, अलील्स तो उसके लिखे नहीं हुए हैं प्लांट पे, तो हमें नहीं पता है। तो हमें नहीं पता था कि वो हेट्रोजाइगस टॉल है या होमोजाइगस टॉल है। यही बात पता लगाने के लिए कि वो प्योरली टॉल है या वो हाइब्रिड है, इसी बात को पता लगाने के लिए test cross कराया गया था। तो बेसिकली हम ये बोल सकते हैं कि back cross और test cross में ये कहना कि हाइब्रिड को हम क्रॉस कराएंगे वो इस लहजे से सही नहीं है, क्योंकि अभी हमें नहीं पता है। जबकि वैसे एक्चुअली में होता वो हाइब्रिड ही है एफ वन वाला, है ना, एफ वन वाला हाइब्रिड ही होता है जनरली, पर फिर भी हम वो शब्द इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है। हम सिर्फ इतना कहेंगे कि एफ वन जनरेशन का जो प्रोजेनी है, यानी एफ वन प्रोजेनी को जब हम पेरेंट से क्रॉस कराते हैं उसको back cross बोलते हैं, और अगर रिसेसिव पेरेंट से कराते हैं तो उसको test cross बोलते हैं। तो test cross का असली मोटिव क्या है, देखो एफ वन जनरेशन की जो प्रोजेनी है वो होमोजाइगस है या हेट्रोजाइगस है, ये पता लगाना ही test cross का असली मोटिव है। हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा, अ, एफ वन जनरेशन की प्रोजेनी होती है उसको रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस कराते हैं। रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस कराते हैं तो जो रिसेसिव वाला होता है वो अपने लिए प्योर होता है, है ना, क्योंकि उसके पास क्या होता है, दोनों जो अलील्स होते हैं या दोनों जो यूनिट फैक्टर होता है वो एक जैसे होते हैं, ठीक है। तो इसलिए रिसेसिव पेरेंट के साथ उसको कराते हैं क्रॉस हम अपने एफ वन प्रोजेनी को। तो अगर एफ वन प्रोजेनी हमारा क्या होगा, होमोजाइगस होगा। अगर एफ वन प्रोजेनी में दोनों ही जो अलील्स है वो सेम होंगी, टॉल के लिए होंगी, है ना। जो एफ वन प्रोजेनी है अगर वो प्योरली टॉल होगा, होमोजाइगस टॉल होगा और उसके पास दोनों ही जो अलील्स हैं वो कैपिटल टी कैपिटल टी होगी, तो जब हम उसको रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस करवाएँगे तो जो सारी प्रोजेनी आएँगी वो टॉल आएँगी, जो सारी प्रोजेनी आएँगी वो टॉल आएँगी। जबकि अगर वो जो हमारा एफ वन जनरेशन का प्लांट है अगर वो हेट्रोजाइगस टॉल होगा, यानी उसके अंदर जो उसका जीनोटाइप है वो कैपिटल टी स्मॉल टी होगा, तो जब हम उसको करवाएँगे क्रॉस रिसेसिव के साथ तो उसका जो रिजल्ट आएगा वो वन इस टू वन में आएगा, यानी पचास प्रतिशत प्लांट्स टॉल होंगे प्रोजेनी के और पचास प्रतिशत ड्वार्फ होंगे। तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि जो एफ वन जनरेशन वाले प्लांट्स हैं वो हेट्रोजाइगस हैं या होमोजाइगस हैं। हेट्रोजाइगस होंगे तो पचास प्रतिशत टॉल और पचास प्रतिशत ड्वार्फ, अगर होमोजाइगस होंगे तो सारे ही टॉल आएँगे। तो इस तरीके से हमारी बात हो जाती है बच्चों test cross के बारे में। क्या हो जाती है? Test cross के बारे में हमारी बात हो जाती है। चलिए ये तो बात हुई हमारे test cross के बारे में। अब हम बात करते हैं मेंडल के लॉज के बारे में या मेंडल के कंक्लूजन्स के बारे में जो कि उन्होंने ड्रॉ किए थे अपनी स्टडी से। बच्चों अब हम समझते हैं कि मेंडल के लॉज क्या-क्या थे। जब मेंडल स्टडी कर रहे थे पी प्लांट पे तो जितने भी उन्होंने चीज़ें देखी थी वहां पर, जो भी रिजल्ट उन्हें मिले थे, उन्होंने उससे कुछ कंक्लूजन्स ड्रॉ किए थे जिनको बाद में लॉज की फॉर्म में मोल्ड कर दिया गया था, यानी बाद में इसके लॉज बना दिए गए थे जिनको मेंडेलियन लॉ ऑफ इनहेरिटेंस या मेंडेलियन लॉ ऑफ Genetics भी बोला जाता है। तो आइए देखते हैं मेंडल ने क्या-क्या चीज़ें कही थी अपने एक्सपेरिमेंट्स के बाद में। तो मेंडल साहब ने बोला था, पहली चीज़ कि जितने भी हमारी बॉडी में कैरेक्टर्स होते हैं, जैसे कि हमारा hair colour, skin colour, hair का टाइप, हमारी हाइट कितनी है, ये सब चीज़ें जो ये जितने भी कैरेक्टर्स होते हैं, ये सब जो कैरेक्टर्स होते हैं ये फैक्टर्स के द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि पहला जो लॉ था उनका वो था अबाउट द फैक्टर्स या, या फिर प्रेजेंस ऑफ फैक्टर्स, ठीक है। जो पहला उनका लॉ था हम उनको बोल सकते हैं कि वो फैक्टर्स के बारे में था, या पहला जो उनका कंक्लूजन था। लेट्स नॉट से लॉ, हम अभी बात कर रहे हैं उनके कंक्लूजन्स की कि उन्होंने किस कन-, कौन से कंक्लूजन्स दिए थे।
तो उनका कहना था कि जितने भी कैरेक्टर्स हैं, जितने भी हमारी बॉडी में कैरेक्टर्स हैं, वो सब फैक्टर्स के द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं। कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो उन कैरेक्टर्स को कंट्रोल करते हैं और जिस तरीके के फैक्टर हमारी बॉडी में होंगे उसी तरीके के कैरेक्टर्स हमें देखने को मिलेंगे अपने अंदर या दूसरों के अंदर। तो हम बोल सकते हैं कि characters are controlled by factors, ठीक है। तो पहली चीज जो उन्होंने, उन्होंने कही थी वो कही थी characters are controlled by factors. Characters को फैक्टर्स कंट्रोल करते हैं, ठीक है। कैरेक्टर्स यानी कि hair colour, skin colour, hair का टाइप, हमारी हाइट, सब कुछ चीजें जो हैं, स्किन कलर वगैरह सब चीजें फैक्टर्स उनको कंट्रोल करते हैं। फैक्टर्स होते हैं जो कि उनके, उनको कंट्रोल करते हैं और फैक्टर्स के अकॉर्डिंग ही वो जो कैरेक्टर्स है वो एक्सप्रेस होते हैं। तो अब ये जो फैक्टर्स हैं इनको अब हम लोग जीन्स कहते हैं। तो मेंडेलियन फैक्टर्स का मतलब था जीन्स। मेंडल ने जिन चीजों को फैक्टर्स बोला था आज उनको हम लोग जीन्स बोलते हैं, है ना। क्योंकि जीन्स से ही तो सारे कैरेक्टर जो है हमारे क्या होते हैं, गवर्न होते हैं। जीन्स के अकॉर्डिंग ही हमारे कैरेक्टर एक्सप्रेस होते हैं। जैसा जीन होगा वैसा ही हमारा फैक्टर होगा, वैसा ही फैक्टर हमारा एक्सप्रेस होगा, वैसे ही हम दिखेंगे मॉर्फोलॉजिकली, है ना। तो Mendelian factor, Mendelian factor that is genes. उसके बाद दूसरी चीज मेंडल ने ये चीज बोली कि जो ये फैक्टर्स होते हैं ये पेयर में पाए जाते हैं, यानी फैक्टर्स अगर अदर वर्ड्स में हम बोलना चाहें तो ये जो हमारे फैक्टर्स होते हैं ये इनके अंदर ही यूनिट फैक्टर्स होते हैं, यानी फैक्टर्स ग्रुप में पाए जाते हैं। एक फैक्टर के दो फॉर्म्स होते हैं। उन्होंने कहा था कि फैक्टर जो होते हैं पेयर्ड होते हैं, यानी एक फैक्टर के दो फॉर्म्स होते हैं और वो जो दोनों फॉर्म्स होते हैं वो एक साथ पाए जाते हैं। तो फैक्टर्स के भी यूनिट फैक्टर होते हैं। तो उन्होंने यूनिट फैक्टर की बात भी बोली थी कि ये जो हमारे फैक्टर्स होते हैं इस, इनके दो फॉर्म्स पाए जाते हैं, वैसे तो दो से ज्यादा भी पाए जाते हैं, पर जब मेंडल ने स्टडी की थी तब उन्होंने यही चीज बोली थी कि हर एक फैक्टर के, अ, जो होते हैं दो यूनिट फैक्टर होते हैं और ये पेयर में पाए जाते हैं। कभी भी कोई फैक्टर सिंगली नहीं पाया जाएगा, यूनिट फैक्टर पाए जाएँगे और ये यूनिट फैक्टर एक साथ रहते हैं। और इसका एग्जाम्पल था जैसे कि जो हमारा टॉल प्लांट था उसका जो हमने बोला था कि ये उसका क्या होगा, हमारा जीनोटाइप होगा टॉल प्लांट का, ठीक है। तो टॉल प्लांट का ये हमारा जीनोटाइप है। तो टॉल प्लांट में हमारे पास दो चीजें हैं, एक कैपिटल टी दूसरा कैपिटल टी। ऐसा नहीं होगा कि टॉल प्लांट में एक कैपिटल टी हमारा है और यही हमारा क्या है फैक्टर है जो कि टॉलनेस लेके आता है, नहीं। कैपिटल टी जो है वो एक फैक्टर है और उसकी वजह से टॉलनेस आती है, पर कैपिटल टी सिंगली प्रेजेंट नहीं होगा, दो कैपिटल टी प्रेजेंट होंगे। इसका मतलब जो ये कैपिटल टी है ये यूनिट फैक्टर्स है। क्या है? यूनिट फैक्टर्स है। किसी भी फैक्टर की दो फॉर्म्स होती हैं जो कि यूनिट फैक्टर्स होते हैं, ठीक है।
अब वो जो यूनिट फैक्टर होता है वो एक जैसे भी हो सकते हैं और अलग-अलग भी हो सकते हैं, यानी कैपिटल टी कैपिटल टी भी हो सकता है, स्मॉल टी स्मॉल टी भी हो सकते हैं। जैसे कि, अ, capital T capital T small T small T या फिर कैपिटल टी स्मॉल टी, ऐसे भी हो सकते हैं, दोनों तरीके हो सकते हैं, ठीक है। अगर एक जैसे फॉर्म, अगर दोनों फॉर्म्स जो हैं एक फैक्टर की जो दोनों फॉर्म्स है वो एक जैसी हैं, अगर एक फैक्टर की जो दोनों फॉर्म्स है वो एक जैसी हैं, तो इस कंडीशन को हम लोग होमोजाइगस बोलते हैं, और इसको भी होमोजाइगस बोलेंगे कि दोनों एक जैसे हैं। जहां पर फैक्टर की फॉर्म्स दोनों अलग-अलग हैं, ऑल्टरनेटिव फॉर्म्स हैं, तो इस कंडीशन को हम लोग हेट्रोजाइगस बोलते हैं बच्चों। ये तो आप लोग जानते ही हैं, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं होमोजाइगस और हेट्रोजाइगस, ठीक है। अब ये जो यूनिट फैक्टर्स थे बच्चों, ये एक्चुअली में अलील्स थे। क्या थे? अलील्स। जो जीन है वो अलग-अलग फॉर्म्स में पाया जाता है, उसको हम लोग अलील बोलते हैं, उनके फॉर्म्स को, और मेंडल ने उसको यूनिट फैक्टर बोला था, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों, आप ये बात ध्यान से सुनिएगा कि जो हमारे जीन होते हैं, जो एक ही फैक्टर के लिए जीन्स रिस्पॉन्सिबल है, वो सेम लोकस पे पाए जाते हैं। समझो कैसे, हम लोग क्या है, डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है, और डिप्लॉयड का मतलब होता है हर क्रोमोसोम का साथी हमारे पास है, यानी कि फर्स्ट क्रोमोसोम अगर हमारे पास है तो उसका एक दूसरा क्रोमोसोम होगा उसके जैसे, यानी उसकी एक कॉपी होगी। फर्स्ट क्रोमोसोम की एक कॉपी होगी, ऐसी सेकंड की भी एक कॉपी होगी, ऐसे 23 हमारे अंदर क्रोमोसोम होता है, 23 क्रोमोसोम में से सबकी एक एक कॉपी होगी, यानी कि डिप्लॉयड कंडीशन होगी। तो जैसे मान लो ये हमारे दो क्रोमोसोम है, ये हमारा मान लो कोई भी क्रोमोसोम है, जैसे मान लो ये हमारा थर्ड क्रोमोसोम है, ठीक है, ये हमारा थर्ड क्रोमोसोम है, दोनों एक एग्जाम्पल मान लेते हैं। तो यहाँ पर बच्चों मान लो थर्ड क्रोमोसोम पे वो जीन है जो हेयर के कलर को डिसाइड करता है, थर्ड क्रोमोसोम पर वो जीन है जो कि हेयर कलर को डिसाइड करता है। इसको मैंने यहाँ पे दिखा दिया कि जैसे ये एक जीन है जो कि हेयर के कलर को डिसाइड करता है बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर ये जीन होगा हमारे थर्ड क्रोमोसोम पे जो कि हेयर कलर को डिसाइड करता है। तो जो दूसरा हमारा पेयर होगा इसका थर्ड क्रोमोसोम का, इस पर भी वो सेम जीन अवेलेबल होगा हेयर कलर के लिए। अगर इस पर जीन अवेलेबल है हेयर कलर के लिए, तो क्योंकि ये इसकी एग्जैक्ट कॉपी है, ये वाला क्रोमोसोम इसकी एग्जैक्ट कॉपी है, तो इस पर भी ये जीन अवेलेबल होगा हेयर कलर के लिए। पर बच्चों यहां पर कौन सा अलील है और यहां पर कौन सा अलील है, इस बात पर डिपेंड करता है हमारा होमोजाइगस कंडीशन और हेटेरोजाइगस कंडीशन, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि यहां पर ब्राउन कलर का अलील हो और यहां पर ब्लैक कलर का अलील हो। ऐसा भी हो सकता है कि दोनों जो जीन्स हैं वो दोनों ही ब्लैक वाले हों, या हो सकता है दोनों ही ब्लू, अ, वो ब्राउन वाले हों। तो कहने का मतलब यह है अलील्स होते कुछ नहीं है, अलील्स होते जीन ही है, बस जीन की ऑल्टरनेटिव फॉर्म्स होते हैं वो, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि हमारे पास दो क्रोमोसोम्स होते हैं इसलिए जो जीन्स होते हैं वो भी पेयर में चलते हैं, यानी जो हमारा एक जीन है वो भी पेयर में चलेगा, उसके भी दो फॉर्म्स होंगे हमेशा। जीन्स भी जो है अलील्स की फॉर्म में पाए जाएंगे और दो अलील्स एक साथ रहेंगे हमेशा, ठीक है। अब वो अलील्स एक जैसे भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं। अगर एक जैसे होंगे तो होमोजाइगस, और एक, एक जैसे नहीं होंगे, डिफरेंट होंगे तो हेटेरोजाइगस, ठीक है। तो ये बात हो जाती है हमारी, अ, यूनिट फैक्टर्स या अलील्स की, ठीक है। और बेसिकली मेंडल ने ये बात कही थी कि ये जो अलील्स होते हैं इनमें से एक तो डोमिनेंट होता है और एक हमारा रिसेसिव होता है, यानी जो एक हमारा कैरेक्टर हो, अलील्स जो होंगे एक तो डोमिनेंट कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करेगा, एक रिसेसिव कैरेक्टर को। बेसिकली जो हमारा अगला लॉ आता है मेंडल का वो इसी चीज के बारे में है, Law of dominance, ठीक है। उसको हम समझते हैं Law of dominance को, जो हमारा नेक्स्ट वाला लॉ आता है Law of dominance. तो मेंडल के अकॉर्डिंग Law of dominance क्या कहता है? मेंडल जी के अकॉर्डिंग उन्होंने बोला कि जो हमने एक ही जीन के दो ऑल्टरनेटिव्स लिए ना, या एक ही कैरेक्टर के दो तरीके हमने लिए, एक ही कैरेक्टर के दो टाइप लिए, उनमें से जो एक टाइप है वो डोमिनेंट होगा दूसरे के ऊपर, एक जो टाइप है वो डोमिनेंट होगा दूसरे के ऊपर, यानी कि अगर वो डोमिनेंट वाला होगा तो रिसेसिव वाला कभी भी एक्सप्रेस नहीं होगा। इसको समझते हैं। उन्होंने बोला कि ये जो दो एक ही कैरेक्टर के ये जो दो फॉर्म्स हैं, मान लो कि हम हेयर कलर ले रहे हैं तो एक ब्लैक है एक ब्राउन है। मेंडल जी ने बोला था कि ये जो एक ही कैरेक्टर के दो फॉर्म्स हैं, एक ही कैरेक्टर के जो हमारे दो फॉर्म्स हैं या दो टाइप हैं, जैसे कि अगर हेयर कलर हम ले रहे हैं तो एक ब्लैक है एक ब्राउन है, ये एक ब्लैक हेयर का कैरेक्टर है एक ब्राउन हेयर का कैरेक्टर है, ठीक है, या टाइप है, तो इनमें से एक डेफिनेटली डोमिनेंट होगा और एक डेफिनेटली क्या होगा, ब्राउन होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि दोनों ही डोमिनेंट हो या दोनों ही रिसेसिव हो, नहीं, एक हमारा क्या होगा डोमिनेंट होगा और दूसरा हमारा रिसेसिव होगा। मेंडल ने ये बात कही थी। अब मेंडल ने ये नहीं कहा था कि कौन सा रिसेसिव कौन सा डोमिनेंट होगा, पर बेसिकली हम देखते हैं कि ज्यादातर लोगों के बाल हमें काले दिखाई देते हैं, इसलिए हम लोग ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जो ब्लैक हेयर वाला कैरेक्टर है वो डोमिनेंट है over brown hair. Brown hair ज्यादा लोगों के नहीं होते, ब्लैक हेयर ज्यादा देखने को मिलते हैं, तो इसलिए ब्लैक डोमिनेंट है ओवर ब्राउन, ठीक है। तो मेंडल ने यही बात बोली थी कि जो एक कैरेक्टर के दो फॉर्म्स होते हैं उनमें से एक फॉर्म डोमिनेंट होता है और दूसरा रिसेसिव होता है, ठीक है। तो उन्होंने बोला था कि डोमिनेंट का मतलब ये है कि अगर वो उसके लिए फैक्टर प्रेजेंट होगा। अगर डोमिनेंट कैरेक्टर के लिए फैक्टर प्रेजेंट होगा तो चाहे रिसेसिव प्रेजेंट हो ना हो फर्क नहीं पड़ता, एक्सप्रेस डोमिनेंट वाला ही होगा। कहने का मतलब यह है कि अगर ब्लैक के लिए हम एलील मान ले कैपिटल बी कैपिटल बी, ये ब्लैक के लिए है अलील हमारी दोनों, ब्लैक के लिए जीनोटाइप ये है और ब्राउन के लिए हमारा जीनोटाइप है स्मॉल बी स्मॉल बी बच्चों, ठीक है, ब्राउन के लिए स्मॉल बी स्मॉल बी हमारा हो गया। तो मेंडल जी का कहना ये था कि जब इनका क्रॉस होगा तो ये दोनों, अ, क्या होगा, एक इसमें से आएगा एक इसमें से आएगा, है ना, क्योंकि गैमेट में इसी तरीके से होता है। तो जब इन दोनों का क्रॉस होगा, समझ रहे हैं आप, तो ये गैमेट्स बन जाएंगे capital B and capital B, small B and small B. जब इनका क्रॉस होगा तो हमें जो रिजल्ट मिलेगा वो मिलेगा स्मॉल बी कैपिटल बी, यानी कैपिटल बी स्मॉल बी। तो अब डो-, जो मेंडल है उनका कहना ये था कि जो हमारा डोमिनेंट कैरेक्टर है वो रिसेसिव के, अ, प्रेजेंस में भी एक्सप्रेस होगा, यानी डोमिनेंट वाला अलील अगर आ गया हमारा तो फिर इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि रिसेसिव वाला अलील आए या ना आए, हमेशा कैरेक्टर डोमिनेंट ही एक्सप्रेस होगा, यानी capital T, capital B small B हमेशा ब्लैक ही आएगा अगर ब्लैक डोमिनेंट कैरेक्टर है तो। समझ रहे हैं आप। तो डोमिनेंट का मतलब ये होता है कि वो अकेला भी अपने आप को एक्सप्रेस करवा सकता है, अपनी बात मनवा सकता है, उसको दूसरे से मतलब नहीं है। तो अगर कैपिटल बी के साथ कैपिटल बी आए तो भी कोई मतलब नहीं है, स्मॉल बी आए तो भी कोई मतलब नहीं है, कैपिटल बी अपने लिए बहुत है, वो अपने ब्लैक कलर को एक्सप्रेस करा सकता है। जबकि जो रिसेसिव फैक्टर होता है वो अपने जैसे अलील की प्रेजेंस में ही अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस कर सकता है। जो रिसेसिव कैरेक्टर होता है वो तब तक एक्सप्रेस नहीं होता जब तक कि दोनों अलील्स रिसेसिव वाली ना हो, ठीक है, समझ रहे हैं आप ये चीज। तो इसका मतलब रिसेसिव कब एक्सप्रेस होगा, जब स्मॉल बी स्मॉल बी अगर आ जाए तो ही ब्राउन कलर आ पाएगा। तो इस तरीके से ये बात मेंडल जी ने हमें बोली थी कि एक डोमिनेंट फैक्टर होता है, एक रिसेसिव फैक्टर होता है और इसके बीच वाली कोई बात नहीं होती, या तो डोमिनेंट ही एक्सप्रेस होगा या रिसेसिव ही एक्सप्रेस होगा, इसके बीच की कोई बात नहीं होगी। उन्होंने ये बात बोली थी और इसी चीज को Law of dominance बोला गया था, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारी बात हो जाती है। अब हम नेक्स्ट लॉ की बात करते हैं जो कि है हमारा Law of segregation. बच्चों नेक्स्ट जो हम लॉ की बात करते हैं वो है हमारा Law of segregation. अब इसको हम लोग समझेंगे कि Law of segregation क्या चीज है। तो बच्चों Law of segregation क्या चीज होती है इसको समझते हैं। सेग्रीगेट होने का मतलब होता है किसी भी चीज को अगर हम सेग्रीगेट कर रहे हैं उसका मतलब होता है कि हम उस चीज को सेपरेट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं हम उसको सेपरेट कर रहे हैं। तो Law of segregation के अकॉर्डिंग क्या होता है कि जो हमारे मेंडल जी थे उन्होंने बोला था कि हर एक जो हमारा कैरेक्टर होता है, हर एक जो हमारा कैरेक्टर होता है वो फैक्टर से गवर्न होता है, यानी फैक्टर उनको कंट्रोल करते हैं। हर एक फैक्टर जो होता है वो डिप्लॉयड फॉर्म में पाया जाता है एक तरीके से, यानी कि उसकी दो अलील्स होती हैं और वो एक साथ पाई जाती हैं, दो यूनिट फैक्टर्स होते हैं एक साथ होते हैं वो, ठीक है, और तभी जो कैरेक्टर है वो एक्सप्रेस होता है, ठीक है, ये चीज़ उन्होंने बोली थी। अब इस चीज़ के बाद उन्होंने बोला कि भले ही हम लोग क्या है डिप्लॉयड है और इस वजह से जो हमारे फैक्टर्स हैं वो डिप्लॉयड कंडीशन में पाए जाते हैं, यानी कि दो पाए जाते हैं, ठीक है, यानी कि अगर टॉल की बात करें तो कैपिटल टी कैपिटल टी पाया जाता है और ये स्मॉल टी स्मॉल टी पाया जाता है। पर जब गैमेट्स बनते हैं तो गैमेट्स बनने के दौरान मियोसिस की प्रोसेस होती है, तो गैमेट बनने के दौरान मियोसिस की प्रोसेस होती है, तो गैमेट बनने के दौरान ये जो दो फॉर्म्स या ये जो दो अलील्स एक साथ थे एक इंडिविजुअल में, ये फिर सेपरेट हो जाते हैं, आसानी से इंडिपेंडेंटली सेपरेट हो जाते हैं। और जब गैमेट्स बनते हैं तो ये दोनों जो अलील्स हैं ये अलग-अलग हो जाते हैं और एक गैमेट में सिर्फ एक ही आता है, एक गैमेट में सिर्फ एक ही यूनिट फैक्टर या अलील आता है और ये इस तरीके से हो जाते हैं, यानी 50% गैमेट में एक आएगा और 50% में दूसरे तरीके का आएगा। अब यहाँ पे जो मैंने बताया इसमें तो दोनों ही सेम थे तो इसलिए एक ही टाइप के आए, पर अगर कोई ऐसा इंडिविजुअल होता जिसमें कैपिटल टी स्मॉल टी होता तो उसके गैमेट्स जो होते उसमें 50% में कैपिटल टी वाला अलील आता और 50% में स्मॉल टी वाला आता, और फिर जिस तरीके से दूसरे गैमेट्स के साथ फ्यूज करते उसी हिसाब से जो प्रोजेनी होती उसका हमारा जीनोटाइप हो जाता, ठीक है, समझ रहे हैं आप। अगर कैपिटल टी वाला कैपिटल टी के साथ कर जाता तो टी टी हो जाता, और अगर स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ कर जाता तो स्मॉल टी स्मॉल टी हो जाता, और अगर कैपिटल टी स्मॉल टी कर जाते तो फिर क्या होता, तो फिर हाइब्रिड बन जाता है स्मॉल टी कैपिटल टी का, तो इस तरीके से हो जाता। तो उनका कहना ये था कि जब गैमेट फॉर्मेशन होती है उसके दौरान ये जो हमारे फैक्टर्स होते हैं ये हमारे इंडिपेंडेंटली मूव कर सकते हैं, ये सेग्रीगेट कर सकते हैं इंडिपेंडेंटली, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं सेग्रीगेशन, यानी आसानी से सेग्रीगेट कर सकते हैं। और 50% गैमेट्स में एक तरीके का फैक्टर आ जाता है और 50% में दूसरे तरीके का फैक्टर आ जाता है, इसको हम लोग Law of segregation बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों की, ऐसा होता क्यों है? बेसिकली देखो क्या होता है, हम लोग डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है तो हमारे अंदर हर एक क्रोमोसोम की दूसरी कॉपी प्रेजेंट है, जैसे कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया। तो अगर मान लो ये एक क्रोमोसोम है तो ये उसकी कॉपी है, मान लो ये थर्ड क्रोमोसोम है, ये थर्ड क्रोमोसोम की कॉपी हो गई। तो यहाँ पे किसी भी कैरेक्टर के लिए कोई जीन प्रेजेंट है तो इधर भी वो सेम जीन प्रेजेंट होगा, ठीक है, उनका अलील अलग हो सकता है। मान लो, मान लीजिए वही वाली बात कि ये ब्राउन के लिए है, ये ब्लैक के लिए है, कैपिटल बी मान लेते हैं इसको, और ये हमारा ब्राउन के लिए, तो ये जीन ब्राउन के लिए है, ये ब्लैक के लिए है, पर जीन सेम होगा, है ना, इनकी फॉर्म्स ही अलग होंगी। तो मान लो ये ऐसे थे, जब ये तो एक इंडिविजुअल की कंडीशन थी, एक इंडिविजुअल के सेल में अगर थर्ड क्रोमोसोम होगा तो एक क्रोमोसोम होगा, एक उसकी कॉपी होगी, और उसमें दोनों में अलील्स होंगे, अलील सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है। तो हम ऐसा मान लेते हैं कि डिफरेंट अलील्स हैं, एक पे ब्राउन के लिए अलील है, एक में ब्लैक के लिए अलील है।
तो जब इस इंडिविजुअल से हमारे गैमेट बनेंगे तो मियोसिस होगा, मियोसिस होने पे एक गैमेट में सिर्फ एक ही क्रोमोसोम जाता है, तो एक गैमेट में थर्ड क्रोमोसोम चला जाएगा, दूसरे गैमेट में थर्ड क्रोमोसोम की कॉपी चली जाएगी, है ना। तो गैम, गैमेट में सिर्फ, गैमेट क्योंकि हैप्लॉइड होता है इसलिए एक ही कॉपी जाती है एक क्रोमोसोम की, तो दूसरी कॉपी दूसरे वाले गैमेट में जाती है। तो इसलिए क्या होता है कि एक अलील तो एक गैमेट में चला जाएगा और दूसरे वाला अलील जो है दूसरे गैमेट में चला जाएगा। तो इसीलिए ये इंडिपेंडेंटली हमारे क्या होता है, सेग्रीगेट हो जाते हैं, यानी कि यहाँ पर सेग्रीगेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होती और जो हमारा अलील है वो सेपरेटली अलग-अलग गैमेट्स में चला जाता है। इसीलिए ही बोला कि जब इंडिविजुअल से हमारा गैमेट बनता है तो एक जो फैक्टर है वो तो एक गैमेट में चला जाता है और दूसरा दूसरे गैमेट में चला जाता है। और अगर हाइब्रिड कंडीशन है तो एक में टॉल वाला चला जाएगा, एक में हमारा ड्वार्फ वाला चला जाएगा। अगर हम एग्जाम्पल टॉल ड्वार्फ का लेते हैं तो, तो एक 50% में एक तरीके का फैक्टर चला जाएगा, 50% में दूसरे तरीके का चला जाएगा। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सेग्रीगेशन बोलते हैं गैमेट्स का। इसी को हम Law of segregation बोलते हैं बच्चों। तो इस तरीके से ये हमारे मेंडल के लॉज हो जाते हैं। अभी और भी लॉज बच रहे हैं, ये मोनोहाइब्रिड से रिलेटेड थे इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो इस तरीके से बच्चों ये होता है। तो मेंडल जी ने ये सब चीज़ें बताई थी और मेंडल जी ने काफ़ी चीज़ें की थी जिससे कि Genetics में बहुत ज़्यादा हेल्प मिली और लोगों को स्टडी करने में। पर मेंडल पूरी तरीके से ठीक नहीं थे, पूरी तरीके से उनकी चीज़ें सही नहीं थी। और ये चीज़ें हमें बाद में पता चली जब हमने कुछ ऐसे मैकेनिज्म देखे जो कि मेंडल के लॉज को फॉलो नहीं करते थे। तो बच्चों उसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे जिसमें हम एक्सेप्शंस देखेंगे मेंडेलियन लॉज के। तो बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस या कोई भी सजेशन है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और Replica World को सब्सक्राइब करें।